शहर की ताजा खबरे देखने के लिए NBCN News को YouTube पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकाउन दबाना ना भूलें नमस्कार मैक्षिति जादेश्मुक, NBCN News की स्पेशल रिपोर्ट में आप सभी का स्वागत है City Operations Center में Smart Governance का काम होना चाहिए असे मांग शहर के नागरी को द्वारा बार बार की जा रही है लेकिन मनपा कार्यालस्ति City Operations Center का उपयोग अच्छे तरीके से पिछले कुछ वर्षों से सही मात्रा में नहीं हो रहा था जिसके चलते मनपा आयुक ततुकारा मुंडे इन्होंने तै किया कि Smart Governance का काम होना चाहिए भारत का मद्दे केंदर नागपूर शहर को कहा जाता है नागपूर की जनसंख्या तकरिबन 35 लाव के आसपास है शहर के नागरिकों की सुरक्षा के लिए पुलिस प्रशासन और मनपा का दमकल विभाग है तो वहीं शहर के नागरिकों को मुल्बुस विदा देने का काम मनपा प्रशासन का है और उनसे जुड़े तमाम विभाग का है बिजली, पानी, सड़के, स्वास, आधि की पूर्तता करने के लिए मन्पा की स्तापना की गई थी मन्पा प्रशासन और महापौर पदाधिकारी आधिद्वारा नागरिकों की हितों को ध्यान में रखते हुए कामकाज करना है आज नागपुर शहर के अंतरगत आने वाले कई शेतर का विकास हो रहा है शहर में बढ़ती जन संक्या और वहानों की संक्या में काफी इजाफा हुआ है नागपुर शहर की याताया सुचारुढंग से चले इसके लिए याताया दुबाग के पुलिस काम कर रहे है तो वहीं शहर को स्वच्छ एवन सुंदर बनाने के लिए मनपा के अधिकारी और करमचारियों का काम काद शुरू है शहर की सडकों की जो लचर हालत हो रही है उसे सुधार निका काम मनपा द्वारा किया गया है शहर के हर चवराओं पर अब तक 307 कैमेरे लगाये गए हैं पुलिस प्रशासन, मनपा के सफ़ाई करमचारी और COVID-19 आधि के लिए केंदर सरकार और राज्य सरकार के दिशान निर्देश पर जिला प्रशासन, मनपा प्रशासन और पुलिस प्रशासन काम काद कर रही है आए दें शहर के चौराओं पर निर्मान होने वाली समस्या, ट्राफिक सिगनल तोड़ कर याता यात नियोमों का उलंगन करने वाले लोग, दुरगटना, आगजनी, आधि घटनाओं पर पुरी तरह से पेनी नजर रखने के लिए मनपा के स्मार्ट सिटी कारेले में स्मार्ट सिटी ओपरेशन सेंटर बनाया गया था, लेकिन उनका कामकाज पुरी तरह से गतिमान नहीं हो रहा था, या ये कहें कि अच्छा मारगदर्शन का अभाव साब देखा जा सकता था, जिससे कई घटनाओं की शिनात करने के यदि होता भी था, तो उसमें बहुत जादा के समय का विलम हुआ करता था, जिससे शहर के नागरिकों को काफी असुविधा निर्मान हो रही थी, इस बात को ध्यान में रखते हुए, मनपा के अईक्त तुकारा मुंडे इनोंने इस बात को गंभिरता से लेते हुए, मनप का डमकल विभाग और कोरोना के अंतरगत होने वाले कामकाद, आदि को स्मार्ट सिटी ओपरेशन सेंटर में एक ही जगों पर लाकर सभी पहलों पर पैनी नजर कैसी रखी जाए, और मनपा के सफाई करमचारी चौराओं पर साफसुत्रा काम कर रही है या नहीं, और शहर क कोई भी हिस्सों में आग लगने की खबर हो या हो फिर कोरोना का इलाज करने वाले सरकारी या प्राइवेट अस्पतार हो, एंजियो द्वारा किस प्रकार से किस दिशा में कामकाद हो रहा है, इसकी पलपल की जानकारी लेकर चुस्त दुरुस्त तरीके से पुरा नियंतर स्मार्ट सिटी ओपरेशन सेंटर के जरीये रखा जा रहा है, मनपाइक्त तुकरा मुंडे द्वारा मार्गदर्शन मिलते ही सारे अधिकारी करमचारी और बाकी विभाग से जुड़े करमचारी अच्छा कामकाद कर रहे हैं, इस स्मार्ट सिटी ओपरेशन सेंटर को इमर पुर्ती परिवन पर भी मनपाइक्त की पेनी नजर है यातायात नियंत्रन दुरगटना सुरक्षय वेवस्ता पर निगरानी के लिए इस स्क्रिन सुविधा का उपयोग किया जा रहा है शहर के हर गतिविधी और समस्याओं को जानने के लिए आयक्त तुकारा मुंडे इन्ह आपरेशन सेंटर का उपयोग करने की पहल की है और साथ ही उन्होंने शहर में उत्पन्न होने वाली समस्याओं को जानने के लिए आपरेशन सेंटर पहुच कर स्तिती का जायजा लिया और प्रभाविश शेतर में समस्या हल करने के निर्देश संबंदित अधिकारियों और करमचारियों को दिये ऑपरेशन सेंटर में बैठे बैठे अईक्त मुंडे इन्होंने कैमेरे के माध्यम से बारिश के चलते शहर की आपात स्तिती का जायजा लिया शहर में उत्पन्न समस्याओं को जानकर संबंदी शेतर के जिम्मेदार अधिकारी और करमचारी से फोन प इन्होंने खुद उस करमचारियों से बात करने के बाद इन्बिश्यन समवाधता को मोबैल दे कर बात करने को कहा इन्बिश्यन टीम ने करमचारियों से मुबैल पर बात चित की इस सेंटर के माद्धन से कैसे काम काच चल रहे है इसका हमने एक मुवायना करने जब मुशिपल कमिशनर आये उन्होंने वहां के करमचारी कलोड़े से बात कि कलोड़े इस समय में स्क्रीन पर आपको देख रहे है रहो और मोबल से हम भी उनसे बात करें कलोड़े की यह बते कि जिसको वहां पर क्या हुआ था पानी आखिर कर क्यों रूप गया है क्या कहना चाहूगे हलो हाँ बोलो जोड़ से लेकिन वहां पर कुछ है डामरी करन करने के आपने बात कही थी कमिशनर से क्या कहना चाहूगे क्या ना मैं आपका तो दिन उसको लोड़े थे जिन्होंने बात करते भी यह बात आया कि उनको जैसे ही फॉरन यहां से जो भेजा गया वे तातकाल अमेडिकल चोक के उस जगों पे है जहां पे काफी पानी जमा हुआ था ट्रायाता याद भी बढ़ गई थी ऐसे समय में कुछ वहां सफाई करमचारे ने सफाई करते वे नजर आए और वहां डामरी करन करने की बात उन्होंने कही तो सहाब ने भी उसकी दखल ली है अब देखना यह होगा कि कितने जल्दी डामरी करन होता है और शायर को सच्छ और सुन्दर बनाने में मनपा मनपल की जानकरी उनसे ली जा रही है और उनसे कामकाज किये जा रहे है कहने का तत्पर यह कि मनपा प्रशासंद्वारा यह जो पहल की गई यह जो कामकाज है इस सेंटर के माध्यम से बखु भी के साथ किया जा रहा है जिससे शहर की जनता को काफी सवयोग होगा और इस कार्याले में सिटी ऑपरेशन सेंटर जो पिछले चार साल से पूरी तरह से बन के तयार था मगर पूरी तरह से ऑपरेट नहीं हो रहा था लेकिन जब से नाकपुर मिनसिपल कमिश्णर तुकरा मुंडे इन्होंने जो पदभार समाला है तब से लेकर अब तक के कई काम का सुचार उढ़ंग से चल रहे हैं इसी क्रम में सिटी ऑपरेशन सेंटर के काम का किस प्रकार से चर रहे इसका मुआय ना करने आज खुद मुनिसिपल कमिश्णर तुकरा मुंडे जी यहां पर आये हुए थे और साथ में कुछ अधिकारिया उनसे जानना चाहेंगे कि व जाकि हमारा एनमसी का या सिटी में क्या काम चल रहा इसके बारे में यहां कोई आके देखता ने था जब से सर आय है सर ने जब यहां देखा कि आपन क्या कर सकते वह इसाब से हमने ड्यूटी लगाई है हमारे स्टाप की तीशिप में और शहर में कहा भीड जमा होती कहा पार्ट आता है जिसको डिवाइडर के बाजी को जो कहते हैं फुटपाट जो दिखाई दे रही है वहाँ अक्सर जो नालिया काफी टुटु-फुटी रहती थी और जो पानी का वहाँ बड़े पैमाने पे होता था और यातायात को काफी प्रभावित हुआ करते थे ऐसे में इंजिनेरिंग इंपुट देके पी डबलीडी के डिपार्मेंट से हमने करवा लिया है और अभी जो पानी जमा होता था अभी उस जगे पर पानी जमानी होता है यह कफी पहल कफी बात इस शहर के नागरिकों के लिए कि आप क्या कहना चाओगे कि इस प्रकार से और सुद है तो हम तुरंट यहां से मॉनिटर करते हैं हमारी टीम मॉनिटर करती है और तुरंट जोन के जो अधिकारी हमारे स्काब मजडिक का दो जोन होता है इमिजेट डिस्पॉंस वो चोक में या रस्त में जो पानी जमा होता है तो उस जाता है तो व्रहदान नो हो इसके लिए इमिजेट वहां पर कारवाही करती है। तो इससे इमिजेट रियाक्शन हम दे पाते हैं। कि इसको इसका मतवश्रेय देना चाहुत शर ने हमको इसके लिए गाइट किया है। मुंडे सर के मध्यम से हमें इस चीज के लिए यहाँ पर इस तरीका का इंपूट डालने के लिए कहा गया तो इसकी साथ से हम यहाँ से कार्यवाई कर रहे हैं पिल्कुल जिस प्रकार से पुलीस प्राशासण हो दमकल विभाग हो या मनपा प्राशासन हो यह तो कामकाद अच्छा कर रहे है पूरा मौनिटरिंग एक ही जगो से अगर होता है तो कोई बादहाय नहीं होगी कोई समस्या नहीं आएगी जा दमकल विभाग की बात है जैसे कोई तालाब में कूद लेता है या फिर कुछ ऐसी समस्या है आती है ऐसे टाइम में सिटी ओपरेशन सेंटर के माध्यम से दमकल विभाग को पूरी जानकारी मिलती है और वे तुरण उसका ओपरेशन करने के लिए तयार होते हैं इस समय मे राजनर रहुच के जो कि मुख्या दीकरिया हमारे साथ में सराबते है क्या करता दो और उनके कंट्रोरम हम अलग हुआ करते है तो कोई भी आपदा हती है तो माहनगर पालिका के सारे विभाग को एक साथ मिल के काम करना पड़ता है एसी में फायर डिपार्मेंट का अन्ट यहां से जो भी आपति होगी सारे विभाग के head यहां बैठ कर कमान कर सकते हैं, शहर के पूरी स्थीतिक पे नदारा रख सकते हैं. यहां से जो vehicle mobilized होती है यह जो resources mobilized होते हैं, उसका tracking हम लोग यहां से कर सकते हैं. और जो situation है, अगर वो हमारे camera के ambit में है, तो वो situation भी हम लोग यहां से monitor कर सकते हैं। तो यह monitoring के लिए बहुत आसान हो गया है, सारे विभाग को इकत्रिक आने के वज़े से, इस command center से जो efficiency है, वो बड़ी है, response time कम हुआ है, और जो early action जो लेना पड़ता है, तो वो camera में पहले दिख जाने के वज़े से, जो action शुरू में ही बिना किसी के complaint के, महानगरपाली का अपने स्तर पे शुरू करती है, तो वो जो बड़ा घटना में रुपांतर होने वाला होता है, वो अभी नहीं हो रहा है। तो जिस प्रकार के इनको जो मदद जो मिल रही है, पुरा सवयोग सीटी ओपरेशन सेंटर का, इनका एक्जिक्टिव ओपरेशन सेंटर, ऐसे दो सेंटर है, और पुलिस भी अपनी पहनी नजर इसी के उपर समें रख सकते हैं, थोड़ा मैं हमारे camera person विरेंदुरा आफ से कहना चांगे, थोड़ा पैन करके बताइए स्क्रीन पर किस तरह के पुरा नजारा स्क्रीन पर इस समय में दिखाई दे रहा है, चाहिए फुटपास से लेके तबी वहां पी जो पूरे वेहिकर जो चरे, जो सड़के है, जो याताया, जो है इसकी पलपल की जानकारी, अप को बताते हैं इस समय हमार साथ में एक महिला है करमचारी उन से जाना चाहेंगे, मैं माब बताएं कि आप ये जो काम कास कर रही है, क्या आपका काम है, क्या मॉनिटरिंग करती रहती हो आप, जो भी कंट्रोलिंग रहता है, यहां का ट्रेफिक का उस पो हम कंट्रोल करते है यहां से CCTV से जो four wheeler के चालान है ट्रक है जहां पर भी jamming रहती है हम अपने constable चोक में जो constable रहते हैं हम उनको बताते हैं फिर वो कंट्रोल करते हैं चाला हम चाला हम विदाउट हेलमेट सेल बेड्स टॉप लाइंग के सब चालान हम बनाते हैं और जो हमसे यहां से जो कंट् करते हैं इस तरह से हम पूरे नाखपूर शहर का ट्राफिक कंट्रोल करते हैं हां सर हर्षदा मारावी यहां पर दल जोन की दो दस करमचारी है सर तो बाकी की तो छुट्टी है लेकिस संडे को हम रहते हैं यहां पर और एक टेबल पर आए हुए जो भी मॉनिटेरिंग करत अब अगर आता है कामेरा तो हम उसको ऑनलाइन कर देते हैं इसके लाव इन्वर्मेंट सेंसर है स्मार्ट कियोक्स है उसके बाद में डूम कैमेरा थे इन पीर है वीमी सिस्टम है वाइफाइ एक्सेस पॉइंट है यह से से सारे टेक्निकल इशु जो हम हैंडल करते हैं इस प्रकार से आप हैंडल करते हैं कभी आपको यह महसुस हुआ कि शहर के जो ड्रोन कैमेरा हुए जो बाखी जो कैमेरे लगे हुए कितने बंद है कितनी शुरू है इसका स्टेटस मिलता है आपको हम वह स्टेटस निकलते हैं यह से और जो ऑफ-लाइन है हम रिकोड करके तुरंत लाइव करने की कोशिश करते हैं इस तरह से यह पुरा कामकास सिटी ऑपरेशन सेंटर में चल रहा है जैसे कि हम इन विसन की टीम आई और सिटी ऑपरेशन सेंटर का पुरा मुएना मन पक्या अहित्त तुकारा मुंडे साथ में हमने तमाम कर्मचारियों से बात किया और उनके अपने क्या कामकास है यह भी हमने समझ लिया है जो कि शार की जनता के लिए बहुत बह पिछले चार साल में जो रिस्पॉंस नहीं मिला ऐसा मैंने शहर की जनता कहती है कि आप आने के बाद जिस गति से यह जो कामकाज हो रहा है इसके बारे में सबसे पर बताए क्या कहने चाहिए कामकास क्टेर्शन करना उसमें काम चल रहा था उसको यूज करना अची तरग religious का काम होता है तो पिछले कई दूनों से दो तिन महिने से इसमें हम आची तरह से काम कर पा रहे हैं IT का हम जब यूज करना चाहते हैं जिसको यह गवर्नास ब felt तो उस चालता है उसका utilization अच्छा होना चाहिए करना चाहिए उसके लिए कुछ system मिठाने पड़ते हैं तो smart governance की बात है तो इसी पे है smart governance वरता दूसके processes automation और end to end solutions ऐसा होना चाहिए इसलिए उस बारे में काम करना हमने चालू कर दिया जब हमें city operation center बोलके काम करते हैं तो city के services यहां से observe किये जाए और यहां से operate किये जाए उसका मतलब यह होता है तो यह जो concept है यह हमारे अधिकरी करमेचारियों के इसमें पहले दालना पड़ा कि यह city operation center का मतलब है सिर्फ traffic violation नहीं है सिर्फ पूलिस की गाड़िया प्राइम देखने के लिए उसका कैमेर का यूज नहीं होना चाहिए हाला कि आप आप देख रहे हो इसमें से पता चल रहा है कि आप बारिश हो रही है तो कहाँ जल्ब कर दो पानी और यह से पूछा हो यहाँ से फोन जाता है कि आपके एर्या में यह रहांरे आपर यह प्र बढ़र्लम है कि है कहां से बोल रहे है तो इसका इंपेट के हुआ है कि जो श्रुइसे लोगों को देने के लिए वह ग्रिवन्स के बारे में हो या कोई सरी स्वाइड करने के बाड़े में हूं तो वह इमिजेटली हम किसी कम्प्लेन आने की रहा नहीं देख रहे हैं हम प्रो एक्टिवली यहां से ट्रैक करें उसको रिजॉल कर रहे हैं और वह ताइम कितना गड़ा है इसका मैपिं भी कर रहे है जैसे कि एक्जांपल पर्मन सोलुशन हमने बता है कि यहां पर अगर समझे यह गूर की रखता हैं तो ढिना । इसकी साइज हुआ ह्या है यहां थैसे कि यहां करता है तो शायद उसी तरह से देखने के अंगल नहीं हो सकता है तो वसको सपेडने । घुक हो रहा है पर्मने आइस चर्पा चो चोक ताम ने की प्लेर करो तियु जो भी इश्व आएगा उसको पर्मनन सोलिशन मिलेगा और इमेजटली रिस्पाइब यह दोनों चीजे हो रहे है इसलिए इंप्रूमन इन गवर्नस हो रहा है इसलिए सही तरीके में सही मायने में सीटी ऑपरेशन सेंटर कैसा काम कर रहा है इससे भी देखना मिल रहा है यह सुब यहीं ने बस का ट्राकिंग बहीं से हम और तो जो कर रहा है सूबहा दगी सुबह जब अमरे सॉलिट वेस्ट मैनेंजमेंट करो डियते है वह टाइम पर एक नहीं के नहीं है यूं के हमाच वांच एह वह का ży regarding और थीया न्यूंट्ट्ट्अना यह ब्रेक हो रहा है कि नहीं वह भी देख रहे है। क्राइम के लिए इसका एफ लाकव काव Спасибо के बारे में यहां से कोड़ma कडह मेरा है वहां से अगावरे बारे में क्रूचिये वहां से भी देख रहे इसके आगे यह भाव करने वाले जैसे की हमारे जो गारी है है वो जो गाड़िया है वो कहां पर पहुंची कहां पर नहीं पहुंची उसका ट्राकिंग सिस्टम अलगा रहे हो भी यहां से अबज़ोर करेंगे वो टाइमली पहुंची एक मिनट ज्यादा एक मिनट कम उसको पेनल्टिक लिगा यहां से करने वाले हर एक सर्विस जो सेंटर जो है सही मायने में इसका इसी लिए यहां आटोमेशन बढ़ाया है और इसका इस तरह पर उसका करने का हमने कोशिश चालू कर दिया और आगे जादा बढ़ेगा अची जान करेंदे सर लेकिन जिस प्रकार से सेटी ऑपरेशन सेंटर में कोवीड का भी सेक्शन मु सब्सक्राइब करने के लिए और कोरोना को जो हमारा और चल रहा है उसके खिलाब उनको एंजियों के साथ मिलाकर जैने की जो प्रफेशनल लोग है समाज में जूड़े हुए उनके भी कॉंटक्ट है तो जो किसी में कुछ भी समझ्चा हो तो वहां फूं कर सकते हैं वहां सब्सक्राइब करने के साथ मिलाकी कर रहे हैं कौन साभी हस्पिटल जो एटी परसेंट बेड़ है उसके जो रेट्स है विसी हिसाब से इंप्लिमेंट करेगा जो उसका है उसकी किलाब हमने कारवाई चालू कर दी है आपको पता है कि अल्रेडी जिए को पैसे वापस देने को बोला है और बाकी मुद्दों पीप उनके कारवाई होगी तो इसलिए मुझे नहीं लगता है कि अभी किसी के बास अगर कंप्लेन ह कि हम रहा आने देख रहे हम प्रोयक्टिवली भी उसे इसके लिए एक आएस आपिसर उनकी टीम ही निवकी है वो इंस्पेक्शिंग करती है उसके कारवाई भी चरह हो गई है तो आप थे मनपा के आएक तो तुकारम उंडे जिन्होंने बखुबी और बेबग के साथ बात होर्त काने के लिए खासर पर जो घुंडागर्जी जो तत्व है या फिर जो यातायत है उन्स सब कि पर में पैनी नजर इसी सी इंट्यों परेशन सेंटर के माध्यम से रखी जा सकती है क्योंकि करने वालों के लिए उजाला होता है और नई करने वाले के अंधेरा होता है और मन्पा के आईता तुकारा मुंडे साहब ने जब से इस मन्पा में दस्तक दी तफसले कर अब तक के सिटी आउपरेशन सेंटर के कामकाज दिनों दीन अग्रेसर है बढ़ते ही जा रहे हैं ये शहर वास्योटले कापी अच्छी बात है नाखपूर के सिटी आउपरेशन स